नवश्कार आदाब दोस्तों, हिंदो इसमें आपका स्वागत है, मैं हुकराम उत्राखंड में एक बार फिर मुख्यमंतरी बदल चुके हैं, नए मुख्यमंतरी गोसित हुए हैं, पुसकर सिंग धामी पिछले अगर मैं बात करूँ साड़ी चार सालों की, तो उत्राखंड में बदलाओ भले ही ना हो, लेकिन तीन बार मुख्यमंतरी बदल ले जा चुके हैं और जब भी मुख्यमंतरी बदले हैं, उससे पहले कुछ ना कुछ नया विवाज जरूर शुरूआ है तो सबसे पहले मुख्यमंतरी बने थे तिरवेन सिंग रावाद, जो तकरीबन चार साल मुख्यमंतरी रहे, उसके बाद आगए तिरत सिंग रावद, और अब नाय आया है, पुसकर सिंग धामी तो पिछले साड़े-चार साल में उतराखंड को तीन मुख्यमंतरी नवास चुके बारती जिंटा पार्टी, ऐसा क्या हुआ उतराखंड की सियासत में है कि वहाँ पे ही मुख्यमंतरी बार बार बदलने जा रहे हैं, वैसे तो अगर हमी तिहास देखें, 20 साल के तिहासों जिन्होंने 5 साल का कारिय पूरा गया, नहीं तो उतराखंड में किसी भी मुख्यमंतरी ने जादा टाइम या पूरा टाइम पूरा नहीं किया, चाहिए भारती जंदा पार्टी की तरफ से बने, या फिर कॉंग्रेस की तरफ से बने, पुसकर सिंग धामी की, जो महस 45 साल क की उमरे में उतरा करने के नई मुख्यमंतरी बने हैं, कल शायद शपत ले ले लेंगे, उसके बाद ये 11 मुख्यमंतरी के रूप में जाने जाएंगे, पुसकर सिंग धामी जो है, वैसे तो RSS से बैक गराउंड है उनका, RSS के बेहत करे भी माने जाते हैं, लेकिन वकालत क पढ़ाई की हैं, और उधम सिंग नगर की एक सीट है, विदान सबर सीट, खटिमा, यहां से लगतार दूसरी बार विधायक चुने गए हैं, युवाव में काफी अच्छी पहचान है, युवाव में काफी अच्छी पकड़ रखते हैं, और 2017 में जब चुनाओ होई ते, अब इन्होंने अच्छा खासा रोल निवाया था, युवाव को बिजेपी की तरफ लाने में, इसी ही के चलते शायद इन्हें इस बार चुना गया है, लेकिन यह अटकले लगाए जाती कि तिरवेंस सिंग रावत की वापसी हो सकती है, लेकिन वो हो नहीं पाई, जो लग इसका इलाका माने जाता था, जाएतर पहाड़ी इलाका है, इसमें एक जिले को छोड़कर स्यादी कोई प्लेन एरिया है, हग दुआर को छोड़कर बाकि सब जाधतर पहाड़ी छेतर हैं, इसके लावा उतराखंड जब अलग हुआ, तो उतराखंड को अलग करने में पहली बार मुख्यमंतरी वहाँ पर बने भारते जिन्ता पार्टी की तरफ से नित्यानन्द स्वामी, जो 9 नौंबर 2000 से लेकर 29 अक्टूबर 2001 तक रहे, यानि के महज एक साल का वक्ती उन्होंने गुजार होगा, उसके बाद भगस सिंग कोसियारी जो आज महराष्ट के ग जियान रखेगा, यहाँ पर सरकार बदलती है और कॉंग्रेस की सरकार आती है, नाएंड तिवारी जो कॉंग्रेस के दिगज नेता रहे हैं, हलाकि आखरी समय में अपने भाजपा में शामिल हो गए थे, वो मुख्यमंतरी बना जाते हैं, वो पूरे 5 साल का कारे अपना प तक मुख्यमंतरी रहते हैं, वो बीच में उनको हटाय जाता है, उनकी जगा, डोक्टर रमेश पोकरियाल निशंक, जो आज हमारे HRD मिनिस्टर हैं, उनको मुख्यमंतरी बनाय जाता है, 27 जून 2009 से 10 सितंबर 2011 तक, लेकिन फिर बीच में क्लेस शुरो हो जाता है, भरते जं नहीं हो जाते हैं, उसके बाद कॉंग्रेस फिर वापसी कर लेती है, और कॉंग्रेस वापसी करते ही, मुख्यमंतरी बनाती है, वीजे बहुगुना को, जो 13 मार्ट 2012 से लेकर 31 जनवरी 2014 तक, मुख्यमंतरी बने रहते हैं, लेकिन कॉंग्रेस में भी क्लेस शुरो होती है, और विजे बहुगेना को जाना पड़ता उनकी जंगा आते हैं हरी सिंग रावत हरी सिंग रावत को एक फरवरी 2014 से लेकर 27 मार्च 2016 तक मुख्यमंतिरी बनाया जाता है लेकिन उसे बीच फेंटरल में सरकार बढ़ जाते है केंदर में और वहाँ पर यह कहा जाता है कि भारते जनता पार्टी ने उनकी सरकार में अटकले रोडा पैदा करना शुरू कर दिया और उसके बाद वह किसी तरह से हाइग कोट महुचते हैं हाइग कोट के एक जजज हैं जिनको लेकर बाद में काफी सीज में सामने होई हैं काभी सार विवाद भी रहा, वो मैं स्टोरी आपको फिर कभी बताऊंगा, वो सरकार की बाहली कर देते हैं, और हरीस सिंग रावत को दुबारा से मुक्यमंतरी बना जाता है, 21 अप्रेल 2016 से 22 अप्रेल 2016 तक, इसके बाद जब सरकार बहाल हो जाती है, तो हरीस रावत को फिर से मुक्यमंतरी बना जाता है, 21 अप्रेल को, लेकिन पता नहीं क्या होता है, कि 24 गंटे के अंदर ही 22 अप्रेल 2016 तक ही वो मुक्यमंतरी रहते हैं, उसके बाद फिर से वो हट जाते हैं, इसके बाद, फिर दुबारा से हरीस सिंग रावत को लाए जाता है, और 11 मई 2016 से लेकर 18 मार्च 2017, यानि कि जब दुबारा विदान सबह होते हैं, तब तक हरीस रावत मुक्यमंतरी रहते हैं, यानि कि दो बार मुक्यमंतरी का चुनाव हुआ कॉंग्रेस के बारे में भी, हाला कि बीच में खुद ही एक दुबार एटे, फिर से लग गए, विजेव गुर्णा रहे, अरिस रावत रहे, फिर आपते हैं सरकार भारते जन्ता पार्टी की दुबारा से, और मुक्यमंतरी बनते हैं, तिरवेंद सिंग रावत, 18 मार्श 2017 को, यह और इनको अटाए गया था, आप लोगों को यादि होगा, 9 मार्श 2021 को, उसके बाद, तिरत सिंग रावत, आप लोगों के सामने आई, जो इन्होंने यासी यासी बहान बाजी की, कि एक बार को तो उनको 20 दिन के लिए आईसलेटी होना पड़ा, कुरोने की वज़े से, कि वही कुरोना हो गया, उसके बाद, तिरत सिंग रावत का जो कार्यकाल, आपको पता ये, कि 2 जलाई 2021 को खत्म हो गया, उनकी जगाव ये, पुशकर सिंग धामी, जो आज मुख्य मंतरी के रूप में घोसित हुएं, कल स्थापत ले लेंगे, अब देखते हैं, पूरे, जितने आगे 6 महीनी बचे हैं, तकरीबन उसमें रिटिक पाते हैं, या फिर से एक बार चुनाओ हो सकता है, मुख्य मंतरी का, अब देखते हैं, कि जो पुशकर सिंग धामी मुख्य मंतरी बने है, भारती जन्ता पार्टी के तरफ से, वो पूरे 6 महीनी बिताद देते हैं, या बीच में कुछ और नय विवास सामने आजाता है, उनको अटा जाता है, या नहीं अटा जाता, या फिर 6 महीनी अपना पूरा कर लेंगे, लेकिन उन्हें वादा क्या कि हम काम करेंगे, या हम विकास करेंगे, जैसे तिरस सिंग्रावत ने किया था, जैसे तिर्वेन सिंग्रावत ने किया था, तो पिछले 20 सालों में तक्रीबन 11 मुख्य मंतरी रहे हैं उत्राखंड के अंदर इसमें कॉंग्रेस भी उसी डाल पर रही है और बेजेपी भी उसी चाल पर रही है तो दोनों में कोई अंतर नहीं है, दोनों में समनता है, सेम है उत्राखंड में जायतार हमें देखने को ये मिलता है कि जायतार जो मुक्हिमंतरी आते हैं वो पाड़ी छेतर से ही आकर आते हैं ये भी वहाँ पर काफी चीजिस को लेकर चलती रखती हैं तो ये पूरा था उत्राखंड की सियासत में जो कुछ हुआ आप लोगों के सामने हैं आप लोगों क्या क्याना है निचे कमेट कर सकते हैं इस कबर को जाद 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 शेयर कीजिए दोस्तों मिलते हैं दूसरी कबर के साथ जाद बाते हैं